Bikes, ये दो पहियों पे चलने वाली मशीन हमें एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने में मदद करती है। जहाँ पे गाड़ियाँ अटक जाती हैं, वहाँ पे ये बाइक साइज़ छोटा होने की वजह से बड़ी ही आसानी से निकल जाती है। आज के इस एपिसोड में मैं रचित सेठ आपको बताऊंगा कि कैसे काम करती है bikes. तो चलिए आज का JS Auto show शुरू करते हैं। बचपन में जब मैंने पहली बार स्पोर्ट्स बाइक देखी थी तो मेरा bikes पे दिल ही आ गया था। बाइक मार्केट में हमें अलग-अलग तरह की bikes मिलती है, जैसे कि cruiser bike, sports bike, touring और कई और तरीके की मार्केट में bikes अवेलेबल है। कभी आपने सोचा है कि ये bikes चलती कैसे हैं? तो चलिए मैं आपको समझाता हूँ कैसे काम करता है motorcycle engine. Motorcycle engine same तरीके से काम करता है जैसे गाड़ी का इंजन काम करता है। इसमें आपको पिस्टन, सिलेंडर ब्लॉक और हेड मिलता है जिसमें वॉल्व ट्रेन होती है। पिस्टन सिलेंडर ब्लॉक में ऊपर नीचे चलता है। ये चिंगारी द्वारा इग्नाइट होता है, जिसके बाद फ्यूल और एयर का मिक्सचर एक्सप्लोजन से बाइक ये चलती है। वाल्व्स के खुलने और बंद होने से fuel air mixture combustion chamber में आता है। पिस्टन के ऊपर नीचे होने से क्रैंक शाफ्ट जो है वो घूमता है। पिस्टन से पैदा हुई एनर्जी से रोटरी मोशन होती है। क्रैंक शाफ्ट की रोटेशनल फोर्स बाइक की ट्रांसमिशन के जरिए उसके पीछे वाले पहियों तक पावर पहुंचाती है। क्या है motorcycle इंजन के कैरेक्टरिस्टिक्स? motorcycle इंजन आमतौर पर तीन में से एक कैरेक्टरिस्टिक के आधार पर क्लासिफाई की जाती है, जो है बाइक में कितने सिलेंडर मौजूद हैं, उसके कंबशन चेंबर की कैपेसिटी कितनी है, या फिर उसके पावर साइकिल्स के स्ट्रोक्स की संख्या। क्या होते हैं motorcycle सिलेंडर्स? motorcycle इंजन में एक से छः सिलेंडर्स के बीच होते हैं। सालों से जो मोटरसाइकिल इंजीनियर्स हैं उनकी चॉइस है V twin design. V twin engine इसे इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसे दो सिलेंडर वी शेप फॉर्म में दिखते हैं। हार्ले डेविडसन बाइक के वी ट्विन इंजन 45 डिग्री के एंगल पर होते हैं। जो बाकी बाइक मैन्युफैक्चरर्स हैं वो एंगल को अलग-अलग तरीके से रखते हैं ताकि जो बाइक की वाइब्रेशन है कम से कम रहे। आज के टाइम में सबसे पॉपुलर इंजन डिज़ाइन फोर सिलेंडर है जो ज़्यादा आरपीएम्स पर स्मूथली चलता है। ये चार सिलेंडर एक रो में या फिर वी शेप कॉन्फ़िगरेशन में अरेंज किए जाते हैं, जहां दोनों साइड दो सिलेंडर होते हैं। तो ऐसे काम करता है आपके बाइक का इंजन। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसके साथ साथ ऐसे ही ऑटो रिलेटेड कंटेंट के लिए jansatta को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।